दोस्तो साड़े तिन दिलावाले अबियास वर्क्शोप दे इस तीजे दिन अते अंतम दिन विच तोहाड़ा स्वागत है। इना पिछले दो दिना तो मैं तो हानू अबियास दे सही जगाते किते जान दी महतता बारे दासरे हाँ। ए ओ जगा है जिते तुसी उस साचदी पाल कर सकते हो। जो तोहाड़े सथूल से रादे अंदर अखांदे पिछे है। इस सथूल श्रीर दी एक वलखनता ए है कि ए तोहानू श्रीर विच बैठे होए उना सब चीजानू खोजन दा मोका दंदा है जो ग्यान तो भी परे हन्द, मान तो परे है। तुसी ए सब कोच सथूल श्रीर विच बैठे होए अखांदे पिछे दस्म दवार ते जाके पास सकते हो। ओ दस्म दवार जो अंदर दे सारे होड़ दर्वाजया तक खोलदा है। तो वज्जो दी एकागरता नाल अपने आपनू अखांदे पिछे सथापिद करंदे समरत होंदे हो ता ए तो हड़े अंदर ले दर्वाजया नू खोल देंदा है। मैं तो हानू एवी दस्या की अंदर ठहरन दे रास्ते विच बहुत सारिया रुकावटा होंदिया हन। इना विच्चों सब तो वड़ी रुकावट है साड़े मान दी कारज छीलता साड़े मान दा सुबाविक कारज शील रहना। ए मान उस अंदर दी जगा दी बजाए जित्थे तुसी होना चोंदे हो बाकी चीजां बारे सोचदा रहना है। सो ए तो हनुपट कांदा है अदे बाहर लातुरता है। असीं कुझ हाद तक इसदा भी एक हाल लबया है। जो है कुछ मंतरानू, कुछ शबदानू दोहराना। ताकि सोच दे शबदानू, निर्देशित शबदा जा सिमरन विच तबदील किता जा सके। यह एक हाद तक काम करदा है। पर जीमे की मेद दस्या है कि मन एक चैनल तो होर चैनल ते शलांग लगा सकता है। अते इक चैनल ते ता लगदा है जिमें ए शब्दा नो दुहरा रहा होवे अते नाल ही किसे होर चैनल विच ए इस उपर टिपनी कर रहा हुंदा है। शब्दा नो इस्तेमाल करन दा सही तरीका ए है कि हर चैनल ते इना नो दुहराया जावे। मान लो कि तुसी अंदर कुझ शब्दा नो दुहरा रहे हो अते तोहाड़ा मान इस उते कोई टिपनी करता है। ता तुसी उस टिपनी दे बचार नो उसे समय उन शब्दा नो दुहराण विच शामल कर लो। दुबारा तो शुरू ना करो। सिम्रन कर दे होए अवियास विच ये तोहाण नो कोई व्यक्ती नजर आउंदा है ता उस समय जो वी सिम्रन कर रहे हो उसनू ना रोको। उस व्यक्ती नो वी सिम्रन विच शामल कर लो। अते अपने नाल सिम्रन कर दे होए उस व्यक्ती दा मूह हिलदा होए देखो। विच जो हो रहा होए उस विच विच व्यास्त रहे ए चेतना दे अंदरोनी खेतर दे द्रवाजे खोलन दी जुगत है मैं तो हानू एवी दस्या की अखीर विच जदो तुसी उत्थे अपनी तवज्ज़ लगांदे हो ता तुसी अंदरोनी अवाजां सुनोंगे अधे आत साधे निर्देष उत्थे शब्दानू द्होरन्दा है एव उवाजां बिलकुल वी साधे निर्देष तो उत्पन नहीं हुं दिया हैं एवसाद्धे सचे कार साच कःतां अंदिया हwartनू इसलए सिवरन करन्तों बाद इना अवाज्जाणू सुनन दा अल्fahrज एक बहु यह हो सकता है कि अवियास करदे हुए जदो तुसी मंतर दे शब्दानों दोहरा रहे हो वो जिसनों सिम्रन करना केंदे हन तां तो हानों अचानक लगे कि आवाज आ गई है ओ सिम्रन नू छड़न दा सही मौका हुंदा है कियोंकि तो हानों सुनन वास्ते कुछ होर ज़्यादा कीमती चीज मिल गई है उदो सिम्रन तो उस आवाज जटो नूवल स्विच हो जाओ जे आवाज अलोप हो जानदी है तां वापस सिम्रन अरम कर देओ इना दोहा विचाले दा ए बतलाव कई वार हो सकता है जदो तक ए इना सतिर नहीं हो जानदा की आवाज कदे वी अलोप ना होवे जे कंटे दी आवाज जा अजे ही आवाज सुनाई देवे जिस विच खिच होवे तां तो सिम्रन नूँ पूरी तरह चाड़ सकते हो इस तो बाद तो हाड़ा अवियास हुन सिर्फ उस अवाज नू सुना होवेगा ए अवाज तो अनू उपर खिच सकती है कुछ लोग शिकायत कर दे हन कि ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ता सुन दे हन पर ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ तो कोई खिच नहीं मैसूस कर दे अवाज दी बनावट ही इसे तरह हुन दी है कि ओ ता ही खिच सकती है जदो तोहाड़े विच प्यार अते पाक्ती मुझूद होवे अवाज इना दे बिना नहीं खिच दी ए कोई मेकैनिकल जा मशीनी अवाज नहीं है सिमरन मेकैनिकल है बाकी सारी अवियास पर किरिया मेकैनिकल है पर जदो अवाज जी गल किती जांदी है ता ओ तर तक नहीं खिच दी जद तक तुसी अपने तीसरे तिल दे कमरे अंदर प्यार अते पाक्ती वाला समा नहीं बेतौन दे पर जे तुसी उस ता उते अपने प्यार अते पक्ती दा प्रगिटावा कर दे हो ता अवाज खिच लवेगी क्योंकि ए अवाज तो हाड़े प्यारे दी प्रतिनिद होंदी है केंदे हन कि जदो तुसी किसे संत सत्गरुनू बाहर जा अंदर नूरिस रूप वेच देख दे हों ता उस दा असल रूप की है एक एवल एक शकल होंदी है जो असी देख दे हैं कि ए रूप सत्थाई है नहीं ए साध्य लई सिरफ एक मारक दर्शक दी तरह है कि अंदर वाला नूरिस रूप सत्गरु दा कालपनिक्स रूप बाहर ले सत्थूर श्रीर वर्गा ही दिखदा है एक एवल अस्थाई जा टेंपरेरी अगवाई लई होंदा है पर सत्गरु दा कोई रूप नहीं होंदा ओ अजेहा रूप ता बनादा है ता जो असी उसनों पशान सकीए क्योंकि असी इत्थे हर चीज नू उस दे रूप तो पहचान दे हां इसलई कामल मुर्शद दा रूप जो अबियास विच परगट होंदा है ओ साड़ी स्विदा दी खातर एक शकल विच बढ़या होंदा है अते एं अंदर दा सुरूप बदल सकदा है जे तुसी उस अंदरूनी सुरूप नू सथिर कार लबो ता ओं अंदर वाला सुरूप बदल सकदा है अते तो हानू पता लग जानदा है कि ए रूप कुछ कारना करके बदल दा है इस दुरान तो हड़ा अपना रूप भी बदर रहा हुंदा है अजेही तब्देली वापरदी है फिर तो अनु एहसास हुंदा है कि शकला जा रूप सत्गुरु नहीं हन जेकर अजेहा है ता कौन है सत्गुरु सत्गुरु अवाजदा परवा जातोन है कामन मुर्शिद ओ शक्ती शाली तोन है जो निरांतर बिना किसे तोड़तों साधे सच्चे कारणा जुड़ी होंदी है तोनी केवल चेतना दा चेतना दी शुरुआत पर गटावा है अते ए तोनी इस स्तूल मंडल ते सुनाई देंदी है इसलई असी इसनु सुनाई देंदी तोनी केंदे है बाहद विच जल्द ही तो अनु पता लगदा है कि ए तोनी इक शक्सियत है कामन मुर्शिद अते ओ तोन इक ही हन ए तोन ए नाद है जो सत्गरु दा रूप तारदा है ए शब्द है जो शरीर दा रूप तारण करता है ए शरीर शब्द तो बन्दा है ए दुजी तरह नहीं है इसलई मूल ओ अवाज है अते जदो तुसी उस तुनी नु फड़ोगे ता तोनु पता लगएगा कि ए सत्गरु दे नूरीस रूप अते तुन दोहादी नुमाइंदगी कर दी है कामल मूर्शत तो अनु बहुत सारे रूप दखावेगा जिना अनु तुसी अपने अंदर अनु पब कर सकते हो इसलई ए ज़रूरी नहीं है कि अगे वदन लई असी सिर्फ एक सतूल रूप जा उस दे नाल मेल खांदे रूप नाल ही जुड़े रही है पर ए सब शक्ती पावना विच नहीं किता जावेगा तुसी नहीं कह सकते कि मैंनु शक है कि जो रूप सत्गुरू ने बदलेया है वो असल विच सत्गुरू है जा नहीं क्योंकि इत्थे सत्गुरू रूप विच सत्गुरू सानु दस्णगे कि इस शंके नु आउन तो की में रोके आजावे अते ओ तरीका है सिमरंदे शब्दा नु शक्ती शाली बनाणा ताकि ए सारी नेगटिविटी नु रोक सके इस विच ए वी शामल है कि कोई भी नेगटिव शक्ती तो हाड़े सत्गुरू दी नकल करके उस वागव पेश होन दी कोशिज ना कर सके इसलए मुख चीज ए है कि सूक्षम मंडल विच भी अवे आस्दे समे जदो तुसी सत्गुरू दे नूरिस रूप नु देख दे हो अते सत्गुरू दा रूप बदलदा वाप परदा है तां सिमरन दे शब्दा नू दहुरांदे रहो अते तो हानू यकीन हो जावेगा कि ओ सत्गुरू ही है साधे नाल इस तरह दे अजीव अन पर वाप परदे हान क्योंकि अचानक सानू ए एह एहसास होंदा है कि असी इना रूप विच बहुते फसे होई हान दर असल रूप हकीकत नहीं हान रूप पुशाका हान जिस तरह असी एक जैकट लाके दुजी पा सकदे हान ए बिलकुल इस तरह है शरीर वी बिलकुल इस तरह होंदे हन सूक्षम शरीर इस तरह होंदे हन मन इस तरह होंदा है इसले ओ जो हर चीज दा मुड है अते कदे नहीं बदलदा ओ है शब्द ओ तुनी जो अंदरो ओंदी है ओ तुन तो हानु खिचेगी क्योंकि ओ तुनी उसी चीज दा पृतिकरम जो रिस्पॉंड कर रही हुंदी है जिस दा सत्गुरू कर रहा हुंदा है परमेश्वर कर रहा हुंदा है रब कर रहा हुंदा है लोक कदी-कदी में नो पूछ़ दे हन असी रब तो बहुत सारीं चीज़ां मंग दे हां रब साड़े तो किस चीज़ दी उमीद करदा है ओ जरूर बदले विच किसे ने किसे चीज़ दी उमीद कर रहे होवेगा ओ सब कुछ देंदा है ओ साड़े तो सिर्फ साड़ा प्यार अते पक्ती अते उस सब दी कदर जो ओ सानू देंदा है इस दी आस करदा है बड़ा सिद्धा है प्यार पक्ती अते कदर जे असी उस दी कदर करदे हां जो रब सानू दे रहा है ता ओ संतुस्ट हो जानदा है जे असी उस नो प्यार अते पक्ती दा जवाब देंदे हां अथे अपने सत्गुरु जब प्रमात्मा प्रती पक्ती हजर कर दे हां, ता ओ इस दा जवाव सानु अपने वाल खिच के दे देंदा है। आओ, सादे कोल आओ, जदो तुसी किसे व्यक्ती नो मिल दे हो, जिस नत तुसी अपना प्यार जाहर कर दे हो, ता ओ केंदा है, आओ, अथे ओ तो हानु गले लगाउंदा है। अब्यास कामजाब होंदा है। अब्यास दा मेकैनिकल हिसा भी होंदा है, मेकैनिकल हिसे विच शामल हन, सिद्धा बैठना, अपने अखां बांद करना, यह सब मेकैनिकल है। तुसी इस तरह बैठो, अपने अखां बांद करो, कलपना करो कि तुसी अपने सिर विच बैठ हो हुण मैसूस करो कि तुसीं चीजानों देख सकते हो जा सुन सकते हो अते जिवे जिवे चीजा सामने आंदिया हन तुसी उन्हादी प्रताल करने शुरू कर दंदे हो की की हो रहा है नामदान वेले तो हन्नु पर्खन ले कुछ देता गया सी कि जीना पॉस्टिव अते ने सतूल जीवन विच आंदिया हन ओ सूक्षन जीवन विच वी आंदिया हन ओ कारन जीवन विच वी आंदिया हन ए तिन्नों दुनिया विच पॉस्टिव अते नेगाटिव हस्तियां हों दिया हन जो उत्थे बैठेया सानु परवावत कर दिया हन पर तो हाड़े कोल ओ शक्त तिशाली शब्द हान जो तीजे पद्दर्दे सिखर तक काम कर दे हान अते इसे लिए तुसी उना शब्दानू उस समय तक इस्तेमाल कर सकते हो सादे अनुपवा नुचेक करन्दा ए बहुत वदिया तरीका है अते इस परिख्या विदी दिवर्तों करके असी नेगाटिव पकवान नहीं जान्दे अते पोस्टिव पकवान रन्दे हा जदो मेकैनिकल चीज खतम हो जान्दे है ता तो हानू पता लगदा है कि तुसी किस से होर चीज ते सवार हो तुसी केड़ी चीज ते सवार हो के अपने सचे कर जा रहे हो तुसी चेतना दी तारा ते सवार हो चेतना जो साड़े सचे कर साचखड तो इत्थे तक अखांड है अते साड़े सुपनिया दी अवस्ता तक पहुंच जान्दी है सारिया चीजा वि पा रही एक चेतना दी तार कदे भी नहीं तुट दी यह हमेशा बरकरार रहन्दी है इसलिए असी उस उत्तेसवारी कर दे हैं ये इक शाहि सड्क है जिम्हें की राजपत इसदा अर्थ है सड्दे अपने कारले शाहि सड्क इसलिए जे असी उस सड्क नू पकड़ लेए असी कारप पहुंच जान दे हाँ ये बहुत महत्त पूरण है कि प्रेम अते गुर्पाक्ती अते शबद तो ननू सुनना एक गरंटी शुदा तरीका है बहुत सारे संत जोगिया ने इतिहास दे वक्ष वक्ष समया विच वक्ष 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 देशा विच सानू ओही चीज समझाई ये तुसी पिछे मुण के देखो ता ओ सारे एको चीज बारे कह रहे हां वो सारे वक्षो वक्रे शब्दा दे जरीए ओही तरीका दास रहे हैं पर असी उस संदेश दा की किता वो संदेश जिस विच किहा गया है पर मेश्वर साड़े अंदर है अते शब्द ने सानू कार वापस ले जान ले इंसानी श्रीर दा रूप लेया पर असी की किता असी अपने आपनो उना तो वक्ष कर रहे हा जो साड़ा ही साहन असी वक्षो वक्रे तरम बना रहे हा असी वक्षो वक्रे समाज बना रहे हा असी वक्षो वक्रे रब बना रहे हा साड़े मानने उस एक परमात्मानों बहुत सारे टुकड़ें विच वन दता अते असी इसनों वदिया तरम अते तारमिक्तादा वदिया तजर्बा केंदे हां असी एक जुट होन दी बजाए वनिया पा रहे हां रोहानी यात्रा दा आंत उदों होंदा है जदो तुसी हर चीजनों इकठे जोड़ देवोगे कुछ वी वक्रा नहीं होवेगा कुछ वी साड़े आपके तो बाहर नहीं होवेगा अते इत्थे असी सोच दे हां कि मजहब जा तरम साड़ी सहायता कर रहा है तरम सानुवन रह है पर बेशक जितों तक सचेता रवदा सबंद है जो केंदा है अंदर जाओ सच्चा दरवार तो हड़े अंदर है ओ हिसा चंगा है पर असी इसनों अन्देखा कर देंदे हां मैं कई मंद्रा गिर्जा का रावेज चा चुका हां जोहूदियां दे तरम इस्थाना ते गया मस्जिदा विच गया सिर्फ ए देखन ले कि ओ की सिखा रहे हां ओ सब एको जहियां चीज़ा सिखां दे हां पर असी इना विचों की हासल कर दे हां इमारत नों मरामत दी जिरूरत हों दी है इसलिए सानों बहुत सारे पैसें दे जिरूरत है सानों पाद्रिया दी मद्द क करन्दी लोड है क्योंकि पिछली वारी पोजन काट से असी बहुत ही सतूल दुन्यावी चीज्जा वालतियां दन्दे हां अते कथा दे बहुत ही वदिया संदेश नू अन गोलेया कर दन्दे हां असी जो हां वही रह जान्दे हां साड़े विच कोई तबदीली नहीं हंदी पर इस चर्च विच मंदर विच मश्चिद विच जो अंदर है अंदर बैठके उत्थे अंदर जाके साड़े विच बदलाव ओंदा है तो हाड़ा बाहरी अते अंदरोनी जीवन बदल जानदा है फिर तो हानू पता लगदा है कि बंदगी करंदी असली जगा अंदर है बर सब तो शक्ति साली चीज प्यार अते गुर्पक्ती दे नाल जाओ प्यार अते पक्ती इनी महत्तब पुरण केउं है क्योंकि प्यार अते पक्ति ना मानतों ना इंद्रियांतों ये ना अते ना ही इस शरीर तो पैदा हुंदिया है। प्यार अते पक्ति इनना तिन्ना चिजावेच नहीं हुंदी। इत्थे असी इस दा अंपव कर दे हां क्योंकि आत्मा अजेवी इत्थे साड़े अंदर कम कर रही है। असी अपने आप नालो ज्यादा अपने मान इंद्रिया अते शरीरते वदेरे निर्बर कर दे हां। जे असी अपने आप ते परोसा करिये तासानों पता लग जावेगा कि प्यार एक शक्ती शाली चीज है। प्यार उस चेतना उस समुची चेतना दा हिसा है जो साड़ी आत्मा दी सिल जनहार है। इस लए जदो असी अप्यासनों प्यार अते पाक्ती नाल कर दे हां ता असी सिद्धे मान तो परे अपने राते निकल जान दे हां। जे तुसी दुझे तरीकें ते निर्बर कर दे हो जो सिर्फ मेकैनिकल होन नाल बड़ी मुश्कल नाल वद तो वद तुसी सूक्षम मंडल तक जा सकते हो। तुसी होर अगे नहीं जावोगे। अगे वद लित हानू ओ करना पवेगा जो मान तो परे होगे। इसले जे तुसी असल अवियास करना चोंदे हो ता मेकैनिकल चीजा दे नाल नाल असल शुद चीजा रोहानी चीजा दी वर्तो वी करो। मेकैनिकल चीजा जीवे शरीर नो सिद्धा करके बैठो अपनिया अखा बांद करो। कलपना करो कि तुसी अंदर हो विचकार हो एक कुरसी लो शबद दोहरा हो। ए सारिया मेकैनिकल चीजा हान। शबद दोहराओ आवाज सुनो प्रैक्टिस साउंड्स आदी। अवियास दौरान बहुत सारिया प्रैक्टिस साउंड्स सुनिया जा सकते हान। जिवें, बदलादे गरजन वरगी आवाज, जिवें की कोई गरज रहा होए, बाहर कोई गरज नहीं होंदी, पर तुसी इसनूं अंदर सुन सकते हों. पत्ड़ी ते रेल गड़ी दी चलन दी आवाज ओ आवाज जी में कोई रेल गड़ी सीटी वजा के लुक दी है अते शाँ शाँ दी आवाज तुसी टिडिया दी आवाज सुन सकते हो तुसी छोटिया कंटिया दी आवाज सुन सकते हो उत्थे दस तरादिया वलक्षन अवाजा हान जो असल अवाजा नहीं हान अते खिच नहीं सकते हैं पर एना नू सुनना वी चंगा है क्योंकि तुसी अंदरों ए अवाजा सुनन दे आदी हो जान दे हो ओ लाहेवांद हान क्योंकि इना दी प्रैक्टिस नाल तुसी आखरकार अपनी तवज्ज़ इस पासे लगा सकते हो जित्थों अवाजा आ रही हैं हान ओ अवाजा अंदर ही सुनाई दे दिया हान इसलए ओ तुहान उस पॉइंट वाल खिच दिया हान जित्थे तुसी असल अवाज नू सुन सकते हो जो पहले पड़ा विच एक मदुर कंटे दी तरह है अथे इन्ही सुरीली हुंदी है कि होर कुछ भी इस कंटे दी तुलना नहीं करदा फिर तुहान नू पता लगदा है जे तुसी प्यार अते शर्दा नाल अवियास कर रहे हो ता ओ कंटे दी तुन तुहान नू खिचेगी अते तुहादे श्रीर नू किसे भी होर टांग नारो ज्यादा तेजी नाल खाली कर देवीगी इसे करके ये एक कला है तवज्यानू खिच के अपने आपे ते जान दी कला नू अभियास कर रहे हो तो हानू इना अजारा मेकैनिकल अते रोहानी पाख दुवादी वर्टो करनी पवेगी प्यार अते पक्ती रोहानी पक है दोहानू वर्तो मिकैनिकल पक नार शिरुवात करो उपर वल जाओ अवाज आवेगी प्यार अते पक्ती दा इजहार करो अते उस तो बाद तुसी रोहानी वाले पक वल होगे इना सव दा पर्योग करो प्यार अते पाक्ती दा मतलब लोग पुछते हन असी प्यार अते पाक्ती नो की में प्रापत कर सकते हन असी इत्थे इस संसार विच प्यार नो की में हासल कर दे हन तुसी खेंदे हो मैं उसनों प्यार कर दा हन ता इस तो की पाव है जे तुसी प्यार दा जानलोक का दुआरा किते प्यार दा अनपव कर रहे हो जिस दा तुसी एहसास कर दे हो एक छोटा बच्चा माँ दे प्यार दा अनपव कर रहे है अते जानदा है कि ए प्यार है कोई भी जानदा है कि प्यार की है पर इसनू लगाव दे नाल नाम लाओ प्यार अते लगाव विच एक अंतर है बहुत वड़ा अंतर है लगाव वेले चेतना विच दो दा अनपब होंदा है तोहाड़ अते तोहाड़े प्यारे दा मैं तोहाणू प्यार करदा है तो हाड़ी चेतना विच की वापरदा है तुसी मैं अते तुम बारे चितन होंदे हो ये लगाव है प्यार नहीं जे ए प्यार है तुसी मैंनों पूल जावोगे तो हाड़ी तवज्जो प्यारे विच रुज जावेगी प्यारा तुहाडी तुज्जानू इन्ना खिचदा है कि तुसी केवल तुम बारे सोच दे हो मैं अलोब हो जान्दी है जां किते पिछे चली जान्दी है जदो मैं शक्ती शाली हुंदी है तुसी केंदे हो मैं तुहानू प्यार करदा हां कि तुसी मैंनु प्यार करदे हूँ, तुसी एप्रेशन हर समय पूछ देओ, दूसरा वेक्ती किन्दा है, मैं भी तुआनु प्यार करदा हां, एदो में मुहावरे मैं हर रोज कई वार लोकानु बोल दे सुन दा हां, आते ओ, यकीन चौन दे हां, प्यार विच बहुत ज्य जैश नहीं होंदी, लगाव वेछ शकरन्दा है, लगाव में दी खेड़ है. मैं ए तो हड्डे लए कर रहे हैं हैं कि इस दे बटे तुसी कुछ कर रहे हो, की तुसी मेरे लए भी नेहीं करोगे. ए एक हो में दी खेड है, जद की प्यार कोई हो में दी खेड नहीं, प्यार एक देन दी खेड है, समर्पन कर्ण अते समर्पन दा अनांद लेंड दी खेड है, लगाव विच तुसी समर्पन दा अनांद नहीं लेंदे, पर प्यार विच तुसी समर्पन दा अनांद लेंदे ह इसलिए दुहां विच अंतर है लगाव विच जिसनु असी प्यार समझ दे हाँ असी किसे नाल इकठे होन दा अनपव कर दे हाँ प्यार विच असी एकता अनपव कर दे हाँ तुसी इकठे होना अते एक होन दे अंतर नो समझ सक दे हो एक विच तुसी दो बारे नहीं सोच दे, दो विच तुसी हमेशा मैं अते तूदा अनपब कर दे हो, जो इसनु लगाव बना देंदा है, इसलिए मैं जिस प्यार दी खिच दी गाल का रहा हां, अते जे तुसी इस किसम दे शुद प्यार दा अधारन चांदे हो, ता तुसी इसनु संता सत्गरुआं विच पा सकते हो, जदो संत सत्गरु साडे नाल प्यार कर दे हन, ओ ए सोचन दी खेचल भी नी कर दे, कि ओ सत्गरु हन जाने ही, उना दा प्यार इनना शुद अते बेशर्ट होंदा है, कि एक शिश एक तरह उस विच लीन हो जानदा है, क्योंकि ए शुद ता अते शक्ती नाल आ रहा हुंदा है, ताकि ए प्यारे नू फड़ सके, ए एक शिश नू फड़ सकता है, बिना समझे कि की हो रहा है, ओ सोचता है मेनू कौन खिच रहा है, एक केड़ी खिच है, शुद प्यार इस तरह कर सकता है, इसलिए चंगे अबियास वर्तो करनी चाहिदी है, पर बाद विच प्यार अते गुर पक्ती दा बहुतात परगटावा होना चाहिदा है, तुसी प्यार अते पक्ती नू की में परगट कर दे हो, उद्धा ही जिमें तुसी आम तोड़ते इत्थे कर दे हो, पर उस नू बनावटी टांगनाल ना करो ये ना कहो, मेरे दिल विच में नू पक्का जिकीन नहीं, पर मैं तो हानू दसना चांदा हाँ, मैं तो हानू प्यार करदा हाँ, ये अभियास विच कम नहीं करदा, इसलिए आओ, आज असी अभियास दा शैशा लगाईए, जिस विच असी मेकैनिकल शुरुआत कर दे जदो मैं केंदा हाँ, सिद्धे बैठो, ता मैं तो हानू ए दस देवा, कि एक वार जदो तुसी अपने आपनू अंदर खिचन दे इस अभियास विच निपुन हो जान्दे हो, ता तो हानू सिद्धे बैठन दी जिरूरत भी नहीं रेंदी, ताद ए ओटोमेटिक हो दे हो, ता तो हानू अखां बांद करन दी जिरूरत नहीं होवेगी, मेरा एक दोस्त जो पिछे बैठा होया है, जिसनू मैं पारत लेहे गया सी, अथे उथे एक औरत सी, जिस दा नाम बीबी लाजो सी, जिसने अपना कुछ समा बीबी राज नाल बताया सी, ए ओ बीबी र लाज है, जिसने तो हाडे नाल गाल किती सी, बीबी लाजो ने मेरे इस देश दे में तनों दुखाया, कि में ओ अपनिया अखा बांद किते बिना अभियास कर सकती है, इंज लगदा सी, जिमें ओ खुलिया अखा नाल मर गई होवे, मैं कहांगा ए थोड़ा ड्रावना सी, मैं भी ए देखन ले ओ थे सी, मेरा मतलब ए है कि शुरू शुरू विच सानू इना चीज़ां दी जरूरत होंदी है, क्योंकि साड़ा त्यान बहुत पढ़क्या होंदा है, इक वार अंदर दा लगाव शुरू हो जावे, इक वार सारा त्यान अंदर चला जाए, ता इना विचो कोई वी चीज महत्व ने रख दे, ए साब अभियास दा हिसा नहीं हन, ए सानू अभियास दी अवस्था तक पहुचान दा हिसा हन, असल अभियास उस समय शुरू होंदा है, जदो तुसी अंदर शावद तो ननू फड लेंदे हो, जो तो हानू उत्ते खिच दी है, ता आओ, खोशिश करिए, होन, सिद्दे बैठो, अपनियां अखानू बांद करो, अते कल्पना करो, कि तुसी अखान दे पिछे, कन्ना दे विचकार, एक सक्त फर्श दे, अपने कारदी छेमी मंजल दे, सिर्दे मद विच हो, ए ओही जगा है, जित्थे तुसी पिछले दो दिना तो जा रहे हो, अराम नाल बैठ जाओ, एक अराम दाए करसी लो, लबा सा लो, अते कहो, मेरे लिए एक वद्या जगा है, अराम नाल बैठो, अते अराम नाल मन दे मूँ विचकुश पौँन दी कोशिच किते बेना, सुनो की मन की कह रहा है, बस सुनो कि मन की कह रहा है क्योंकि तुसी हमेशा इसनु सुन सकते हो यह मन हर समय सोचदा रेंदा है जड़ा त्यान नाल सुनो कि मन इस समय की कह रहा है की तो हानू कुछ समझ आ रहा है किस तरह दे निराशा जनक अते विलक्षन विचार इक तो बाद इक करके आ रहे हान उन अते त्यान देवो इस तरह त्यान देवो कि तुसी मान नहीं हो मान बोल रहा है तुसी सुन रहे हो तुसी मान तो वक हो मान नू सुनो जी में की ओ तो हाड़े तो एक वक्री हस्ती होए इस दी पालणा ना करो इस नू कोई निर्देश ना देओ सेंटर विच रहो हुन फैसला करो जो भी मान कहा रहा है ओ में नू पसांद नहीं हुन मान नू सिम्रन देश शवदा नू दोहराण लई निर्देशित करो अते मान नू होली होली सिम्रन देश शवदा नू दोहराण देओ तुसी मान नू होली होली दोहराण लई कहो अते बहुत त्यान नाल सुनो कि मान की बोल रहा है शब्दानू होली होली दोहराओ पर लेज़ा असानी नाल सुनेया जाना चाहिदा है शब्दा दे विचकार थोड़े जहे विराम नाल रेक शब्द जोड़नू सुनेया जाना चाहिदा है माननू शब्दानू देहराओन दा निर्देश देओ जो मैं तुहानु करन ले क्यार है सी तो हड़े विच्चों किन्य कु उसनु सफलता पूर्वक कर सके बहुत अच्छा तो हड़े विच्चों किन्यानु ए वदिया लगया वडी गिंटी विच लोका ने इस दा अनांद लेया चंगा है जदो तुसी अंदर सत्गुरु नाल दोस्ती कर दे हो अते ओ हमेशा ओथे हुंदा है तां तुसी सिर्फ सत्गुरु दी संगत दा अनांद ही नहीं पर जिंदगी दा भी अनांद मानोंगे जीवन दा अजेहा अनादत तुसी पहला कदे नहीं लेया होवेगा जो कुछ तुसी करोगे सत्गुरु नाल मिलके करोगे दुनिया दी हर चीज इकठे देखोगे तो हानू हर वक्त एक सच्चे प्यारे अते एक सच्चे प्रेमी दी सांज मैसूस होंदी रहेगी ए बहुत वड़ी तब्दीली होवेगी अते इस दी शिरुवात उस सिदारण अभियासनाल होवेगी जो असी हुने किता से मैं थोड़े जहे प्रेशना दे जवाब देन लेए कुछ मिंट लवांगा जो की आज कुछ समा पहला मैंनों दत्ते गय सान कि तो हड़े कोल कोई प्रेशन हैं जी हजूर महाराज अवचेतन जा सबकॉंशियस कारण शरीर दा जा आत्मा दा जा किसे होर चीज दा हिसा है अवचेतन जा सबकॉंशियस मान दरअसल मान दा एक हिसा है मान दा छुपया होया पाग है ए मान वीच यादा दा पड़ार है जो साड़े तो लुक्या होया हुंदा है इसे लए असी इसनू अवचेतन जा सबकॉंशिस केंदे हां इस लुक्या हुई दा सानू पता नहीं हुंदा साड़े नल जो वी वापर्दा है हर कटना जो वापर्दी है अवचेतन मान विच रिकोर्ड अत जमा हो जान्दी है सब कुछ हर कटना हर आवनात्मक कटना साड़े अवचेतन मान विच जमा हो जान्दी है इसलिए ए मान दा हिस्सा है आत्मा दा नहीं आत्मा कोल कोई अवचेतन नहीं होंदा आत्मा कोल केवल चेतना होंदी है इस लही इस लिहाज विच आत्मा मन्दे उल्ट होंदी है मान कोल अवचेतन हो सकता है आत्मा कोल अवचेतन नहीं होंदा इना अवचेतन अवस्थामा विच असी चिज़ा नू स्टोर कर दे हां पर ओ अब चेतन विच वक वक डुगाईयां ते स्टोर कितिया जांदिया हैं। ए एक विशाल समुंदर वांग होंदा है अते असी समुंदर दी सता ते विच रहे होंदे हैं। बाकी चीजां काफी डुगाई ते होंदिया हैं। कुझ चीजां सतैद इन्ने नेडे होंदिया हैं कि ओ कदी कदाई सतैद उबर के साधे चेतन जीवनू परवाबत कर दिया हैं। अते सानू पता ही नहीं लगदा कि अजेहा क्यों हो रहा है। ए उना कटनावा कारण वापरदा है जिना बारे असी सोच दे हां कि अजेहा होया ही नहीं क्योंकि असी उना नू पो लगए होंदे हां। अवचेतन मान कदे वी कुछ नहीं पुलदा। अवचेतन मान सब कुछ स्टोर करदा है। आवचेतना विच चोई मुनासिव कारण बंढडा है ता जो आवचेतना विच शुपया होया हुन्द है ओ चेतना विच आ सकता है ए मनौ वग्यानिक या मनौ चकिट्शिक द़ाखाम है कि ये साघे विवार विच शाधी पवनात्मक्सित्ति वीच किसे चीज करके कुछ पर जो असल विच्पूली नहीं हुंदी अते जो हीटली तै तो सानू पिर्शान कर रही हुंदी है जिसनू असी वेख नहीं सकते ओमनु बग्यानी उना बीतियां कटनावां बारे गाले करके अजेहे कारण पैदा करदे हान ता जो उना कटनावां नू सतय तेले आया जा सक एक सथूल जीवन दियां अजेहियां बहुत सारियां कटनावां बाचपन अंदर दबियां रह सकते हान जदो की एक बच्चा उना चीज्यां दे सादवे दा अनपव कर सकता हुए बाचपन वेच बच्चे इना दा अनपव कर सकते हान जो बालक नहीं कर सकते एस सदमा अवचेतन तो मार कर रहा हुंदा है अते चेतन नों नहीं पता लगदा कि अजिहा क्यों हो रहा है एक खौन हार मनो विज्यानिक जा मनो चित्सिक बच्पन बारे गल्ला करके उना साद में आनू ट्रिगर कर सकता है जदो ओ खास कटना सामने ओंदी है ता है अवचेतन जोर पावना तक पर्तिक्रिया देंदा है बालग शैद इस वच्पन विच वप्री कटना नो याद करके रोना चीकना शुरू कर सकता है अते इस दे कारण उसनों ओ सब याद आ जावेगा मनवग्यानिक जा मांसिक रोग्च कितसा द्वारा इलाज इस विचारत अतारत है कि जे तुसी अवचेतन विच लुकिया हुएं चीजा जाग रुकता विच लिया सको अते उना बारे गाल करो ता उना दा इलाज संबव है हुन तो हानु ए इनिया गंबीर ने लग दिया बच्पन विच ओ गंबीर सी क्योंकि तुसी बच्चे सी पर हुन बालग हुनते ओ चीजा गंबीर नहीं हन तुसी एक बालग दे रूप विच उस पावनात्मक पूमिका नू मुड के दोहरांदे हो अते इस नाल सब साफ हो जानदा है इस लए बालग दी वस्ता हुन दे हो तो हाड़े विवहार अते पावनात्मक स्थिती विच मदलाव आ जानदा है एही अदार है कई वार ओ इस नू बोल के बाहर कड़न वाला अलाज केंदे हां जिस विच तुसी एक व्यक्ती नू पलना दिया चीजा बारे गाल करवा के सारिया अवचेतन चीजा नू सता तेले आनदे हो अवचेतन इस मानदा एक बहुत जरूरी आग है मान ने बहुत सारिया चीजा स्टोर करदा है मान साड़ी हर एक जिंदगी दी हर चीज स्टोर करदा है मान उदोनिया चीजा भी स्टोर करदा है जदो ए बहुत सरगरम नहीं हुंदा जीमे की जदो ए मनुक्तों इलावा किसे होर रूप विच होवे जानवरा दे रूप विच ए जानवर दे अनपव स्टोर करदा है एक छोटा जहा चूहा आले दो आले दोड़ रहा है अते कुछ चीज़ा तो डरदा है अते सानू पता नहीं लगदा कि ओ किस चीज तो डर रहा है ओ पहला तो वापरी कोई कटना जो अवचेतन विचो बाहर आ रही है जदो ओ चूहा नई सी उस करके डार रहा है इसलिए अवचेतन मान साड़े संचित करमानों जमा करन लई जी मेवार है साड़ा अवचेतन मान इना संचित करमानों नहीं रखदा एस तोर किते होई करम जो साधी किसमत पैदा करदे हन एस सारे अवचेतन मान विच लुके हुन दे हन एही कारण है कि अवचेतन मान साधे इत्थे मोत तो बाद बार बार जनम उना जनमा जिना विच असी वक वक रूप तार दे हन उनना जन्मा वेच साड़े विहार अते शैलियां आदी निर्तारत करन वेच एक महत्तपूरण उमिका अदा करदा है। इसलिए ए आत्मा दा हिसा नहीं है। ए आत्मा अपने आपनू मन समझ दी है। जिस नाल कई समस्यामा पैदा हुंदिया हन। आत्मा सोच दी है कि ए आत्मा दिया समस्यामा हन। ए अपने आपनू गल्ती नाल मन समझ दे कारण हुंदा है। सादे सथूल, सूक्षम अते कारण शरीर दे जीवन काल जहां लाइफ स्पैन वक्रे हुंदे हां। इना शरीरां विच ए पुनर जनम खी में विचरदा है। असीं पुनर जनम लेंदे हां। इस ना मतलब है कि असीं ताजे नवे जीवन प्रापत कर दे हां। बार बार जनम लेके इस सथूल मंडल विच ओन दे हां। सथूल मंडल दे ए पुनर जनम सूक्षम मंडल दे एक जीवन दी लंबी उमर कारण हुंदा है। जे असी सूक्षम मंडल विच मर जाए ता सतूल मंडल विच साड़ा एक होर जानम नहीं हो सकता। आत्मा सिद्धा सतूल श्रीर विच नहीं आंदी। आत्मा पहला मान विच पर वेश कर दी है। अते फिर मान विच्चों एं इंद्रियां वाले सूक्षम श्रीर विच जानदी है। अते जदो सूक्षम जीवन खत्म हो जानदा है ता घ्यान इंद्रियां नहीं रहन दियां। कोई सथूल श्रीर नहीं बढ़न दा क्योंकि ए सूक्षम वापस मन विच चला जानदा है। अते मान दा जीवन और भी लंबा होंदा है। मान पुनर जनम लेंके एक सुक्षम श्रीक तार सकता है। जदों भी कोई पुनर जनम होंदा है ता हर वारी हर पुनर जनम नू जीवन दी शक्ति उसे आत्मा द्वारा परदान किती जांदी है। आत्मा शक्ति दा सोमा है जो जीवन नुँ बनांदी है. आत्मा एक अजेही शक्ति है जो किसे विपद्दर दी जिंदगी दे अनपव प्रापत करन ले सोजी बक्षिदी है. जितों तक मानसिक शरीर दा कारंश शरीर दा सबंद है जिस दा जीवन काफी लंबा होंदा है ये श्रीर तक जिंद रेंन दा है ज़दो तक पडले नहीं होंदी पडले दा पावBe are सारे ब्रेमांड दा खत्म हो जाना ज़दो सारा ब्रेमांड खत्म हो जान Дा है ता कारण मंदल भी खत्म हो जानदा है मानस्तिक श्रीर जा सूखْ Aun Shem श्रीर जा सथूल शरीर दे रूप विच कोई भी पुनर जानम नहीं होंदा रूहा किते रखिया जान दिया हन ओ पार बरामदे हेटले हिसे विच रखिया जान दिया हन ओ उदो तक ओथे रहन दिया हन जदो तक नविया दुनिया ना साजिया जान अते फिर उना रूहादा माने दे रूप विच अते फिर माने तो सूखशम शरीर दे रूप विच अते सूखशम शरीर तो सतूल शरीर दे रूप विच पुनर जनम हुन्दा है ओही चक्कर दोहराया जान्दा है ये पूरी पढ़नाली ही नस्ट हो जावे ताकि हुन्दा है जदो सारी पढ़नाली नस्ट हो जान्दी है जिसनु असी महा पढ़ले केंदे हां महा पढ़ले विज सब कुछ नस्ट हो जान्दा है सतूल ब्रहमंड सुक्षम ब्रहमंड अते कारन ब्रहमंड अते सर्व्यापक मन सब कुछ पूरी तरह मीट जानदा है उन रूहा नू पार ब्राम दे हीटले हिसे जित्थे उपरलो वेले सन तो पार ब्राम दे उपरले हिसे वाल जाना पैंदा है जिस्ते महाँ परले दा कोई असर ने पैंदा पार ब्राम दे उपरले हिसे नू साच खान दा हिसा वी कहा जानदा है ओ हमेशा साच खान दा हिसा है उन वी ए ओ था है जित्थे समुचता तो विलक्षनता दा जानम होंदा है इसलिए पार ब्राम दा उपरला हिसा पार ब्राम दे हेटले हिसे तो वक्रा है ए दो में हिसे ए को यहे दिखाई दन्दे हन। जुड़े होे होंदे हन। इसले यह बहुत हरानी वाली गाल है कि कई लोग उत्थे फसे हो सकादे हन। अते उत्थे इनदा कोई मान नहीं होंदा। ओ, मान तो परे चले गए होंदे हन, ओ, इंद्रियां अते सतूल दे तो परे चले गए होंदे हन, ओ, रूहा होंदिया हन, पर ओ, उस जगा नू साचकाण समझ के उत्थे ही अठक जान दिया हन, पर उस जगा नू अजे भी टाइमलास टाइम द्वारा नियंतरत किता जान दा है सथूल पद्रते संवा कडिया द़्वारा चल्दा है ये साड़े को नहीं होवे समा नहीं चल्ड़ा मान लबो ये समयदा मापना कडिदी बढ़ाए साड़े महसूस करंद अंसार हुणदा साड़े सारया को वक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष ship जदो असी खुश हुंदे हां अते अनांद ले रहे हुंदे हां ता समा बहुत तेजी नाल चालदा है अते जदो असी उदास जा गुसे विच जा हो नेगाटिव पावनावा नाल के रहे हुंदे हां ता समा खोली होली चालदा है अते बिलकुल रुक्या भी जा पता है सथूल मंडल दे इस समेदा अजीव सवाव है कि ए एक नकली मिशीन द्वारा नियंतरित किता जा रहा हुंदा है जो केंदा है हलना कि तुसी मैसूस किता कि दस मीट बीते हन पर असल विच एक कंटा बीत गया है तुसी मैसूस कर दे हो कि दो कंटे बीते हन ता ओ एक कंटा से असी उस ते प्रोसा नहीं कर दे जो असी मैसूस किता असी उस ते प्रोसा कर दे हां जो सानु कड़ी दासदी है ए सथूल समा है पर इस दे बाबजुद कि सथूल समा साधे अपने अनपवतों कोई बाहरली चीज द्वारा ने तारित किता जानदा है, जिसनू असी अपने समेर दा तजर्बा बनाओ दे हां, ओ चलदा एक दिशा विच ही है, जो समा बीत चुका है, उसनू अतीत किहा जानदा है, अते जो आवेगा, उस दा नाम पवेक है, अत यतित पवेक नहीं बन सकता, अती पवेक अतीत नहीं बन सकता, ए दो में अपनी अपनी थात होंदे हां, असी होली होली अग्यवद रहे हां, समा हर वे ले उसे रफ़तार चाल रहा है, क्योंकि असी कड़ियां, अते कलंडरा ते निर पर हां, सथूल मंडल विच समेदा यही सुभा है। ता असी इसनू रोक सकते हैं। ए सथूल समय विच नहीं हो सकता। इत्थे समय नू रोक्या नहीं जा सकता। सथूल अते सूक्षम मंडल विच समय दे अनपवादा ए वड़ा आंतर है। दुज़ा उत्थे एक चीज सांजी भी है कि ए समय सूक्षम मंडल विच सथूल मंडल दी तरह अगे ही वड़ा है। ए पिछे वल नहीं वड़ा जदो असी ग्यान इंद्रिया तो अगले उचेरे पड़ा जाने के शुद मांसिक सिंकल्पा अते मंडे सिंकल्पिक ग्यान विच जानदे हां। उथे समा सिरफ एक फ्लेक्सिबल चीज दी तरह हुंदा है जो कटनावा नू पैदा करदा है। उथे कटनावा नू त्यार करके स्पेस अते समय विच रखेया जानदा है। ए स्पेस अते समा कारण मंडल विच बनाए जानदे हां। असी कटनावानू जनम अते होर कटनावानू अते फिर मोत नू उत्थे समय अते स्पेस विच रखते हां। इना कटनावानू इको समय पहलना तो ही उत्थे रख देता जानदा है। जदो असी केंदे हां कि असी एक जीवन जीवन ले एक डीवीडी चुक दे हां तो सारिया कटनावानू समय विच रख देता जानदा है। ये एक टाइम लाइन दी तरह है। फिर असी समय दी यात्रा कर दे हां जो असी हुन भी कर रहे हां। पर सानू ए एह एहसास नहीं हो कि असी समय दी यात्रा कर रहे हां। कटनावान पहला ही रखिया जा चुकिया हन। अथे ओ कटनावान एक तो बाद एक वापर दिया हन। उत्थे जाके असी देख सकते हां कि कटनावा इस तरह रखिया हन। असी समय दी यात्रा कर दे हां तांकि कटनावा वापर सकन। अथे असी सोच दे हां कि असी समय विचो लंग रहे हां। अथे सोच दे हां कि समय साड़े विचो लंग रहा है। असी असल सचाई नू उल्टा दन दे हां। उत्थे तो हनू सचाई दा पता लगदा है कि तो कोई अंतर नहीं से क्योंकि तुशी जान दे हो कि एकठावा सतूल ब्र extent दे अतीट अतिप पवेखविच मोझूद हैं इस करके तुशी उस कारण मंडल समय विच जितनी मर्जी जा सकते हो जे तुसी कारण मंडल समय विच पिछbut इए आगले देने कल रहे हो इस तरह चिरफ कारण मंदल विच रह ही संबव है ए सूक्षम जा सतूल मंडल विच संभव नहीं उस तों बाद तुसी कारण मंडल तो उपर पारब्रम दे नीचले हिसे विच जान्दे हो जिते समय नू एक साधन दे रूप विच त्यार किता जान्दा है उथे साधे कोल समय रैत समा जहां टाइमलाइस टाइम होंदा है हुन ए बहुत मुश्कल विचार है मुश्कल ए है कि जेड़ी पाशा मैं वर्तदा हाँ ओ उथे तक ही सीमत है जिते तक साधा मान देख सकता है हुन मैं तुहानू कुश अजेहा दसन जा रहा हां जिसनू मान नहीं देख सकता पर रुखानी तो औरते शैद तो अनू ओ विचार समझ आ जावे चंगा होएगा जे तुसी इसनू मैसूस करो ना कि इसनू समझन अते देखन दी कोशिश करो ओ सारिया कटनावा जिना वारे मैं गाल कीती जो कारण मंडल दी टाइम लाइन ते रखिया होईया सन ओ सब इत्थे कारण मंडल विच समेड लितिया जादिया हां एक कटनावा जीरो टाइम विच सिमड जादिया हां अते फिर पार ब्राम दे समय अंसार खोलियां जा सकते हैं पार ब्राम आत्मा दा निर्मल रोहानी मंदल है पार ब्राम दे हेटले हिसे विच वी ए समर्था है क्योंकि ये असी विचार करिये कि ए समा किस तरह त्यार किता गया से उस समय नू पारबराम्दे हीटले हिसे विच तियार किता गया सी कटनावा नू जीरो टाइम अते जीरो स्पेस विच बनाया जानदा है इना नू समय नाल नहीं बनाया जानदा कटनावा नू उथे इको समय बनाया जानदा है अते फिर उनानू मांसक पदरते ले आके समय विच खोल दिता जानदा है इत्वों तुसी दुहा दिशावा विच जा सकते हो तुसी केंदे हो कि ए ठीक है इसनू मैं जीरो टाइम विच रख्या सी मैं इस कटनानू उस कटना तो अगे रखांगा पर उत्थे अगे वरगे कोई चीज नहीं होंदी जदो मैं इसनू फुलाया ता उसनू अगे करना प्या पविच अते अतीत उत्थों फिलाए जान दे हां इसलई असी उस समय नू टाइमलास टाइम केंदे हां उत्थे कोई समा नहीं होंदा फिर वी उस विच समय दिया सारिया कटनावा मुझूद होंदी हां फिर उस तो उपर सनू अजेही किसे चीज दी जिरूरत नहीं होंदी असी अकाल जा टाइमलेसनेस विच चले जान दे हां इस दा अर्थ ए है कि इत्थे समय दी शुरुवात वरगी चीज दीवी जिरूरत नहीं रेंदी समय दी शुरुवात इस तो हेठा है ए साड़ा असलकार है साड़ा असलकार इना सब अनपवातों परे है ए सब अनपव चेतना दी शक्तिनाल पैदा होंदे हां इसलिए एस सारे सथूल, कारण, सूक्षम पदर, सारे अध्यात्मक पदर, एस सारे पदर जीरो टाइम विच बनाए जान दे हन। हर चीज जीरो टाइम विच बनाई गई सी, अते चेतना दे पदर दर पदर तो उत्रन करके इना सब दा पसार होया है। उना पसारे अध्यों एक ए है कि असी इते बैठे इस सारी चीज दा विचार विटांडरा कर रहे हैं। कि ए हरानी वाली गाल नहीं कि असी असलिया तो बहुत दूर, असल अनपव तो बहुत दूर इते बैठे इस बारे चर्चा कर सकते हैं। इते सिर्फ चर्चा ही नहीं, इते हुंदे हुए, सादे कोल इस दा अबे आस, अते फिर अनपव करन दे सादन वी इते ही मजूद हान। जे कोई इस तो वड़ा चमतकार होवे, ता मैं उस बारे जानना चांदा हां। लोग चमतकारां दियां करना कर दे हां। पर मैं तात दी गाल केंदा हां, की सथूल मंडल विच बैठे हुए, तुसी इस दा अनपव ले सकते हो। जो की सब तो वड़ा चमतकार है। असी हुन वी सारे जाने इंसान हुन्दे होई वी इस दा अनपव कर रहे हां। लंबेस जवाब लई, माफ करना। दो परशन, पहला, जे असी सारे इको आत्मा दा हिसा हां, ता कार जान दा की मतलब है। जे तुसी एक रोशनी वाले कमरे विच बैठे हो, अते रोशनी तो हाडे सामने है। अते तुसी अपनी अखाते पठी बान लेंदे हो, अते तो हानू रोशनी विखाई नहीं देंदे। फिर अचानक तुसी पठी खोल दे हो, अते रोशनी नू देख दे हो। उस समय तुसी की कहोगे? की तुसी इसनु सोजी हो जानी कहोगे? की तुसी इसनु अपना अन्य पांदा दूर हो जाना कहोगे? की तुसी कहोगे की रोशनी आ गई है? की तुसी कहोगे की तुसी परकाशवाल जात्रा कीती है? तुसी इसनु की कहोगे तुसी इसनु कुछ भी कह सकते हो ये सब इस ते निर्वर करदा है कि असी इस बारे की म понрав truth करदे है इसे तरह उस जातरा दे तत बारे विचार सिरफ साडे सतूल मंडल लई है अतत की असी कार वापस जा वांगे ये इते साड़े ले सिर्फ एक विचार दी तरह है असी किते नहीं जा रहे असी इस समय वी कारविच ही है साड़े कारदी यातरा किसे सतान तो शुरू नहीं हुंदी अते किते होर जगा जाके खत्म नहीं हुंदी ये इत्थों ही शुरू हुंदी है अते इत्थे ही खतम हो जान्दी है मेरी दोस्त अंजु ने लंडन तो मैंने एक गाणा पे जिया जो की एक चंगे पाकिस्तानी संगीत कार द्वारा गाया गया सी यह एक पार्ती गाणा है इत नहीं ते कित नहीं यह इस गाणे दा सिर्गलेख है इसना मतलब है जे ओ इत्थे नहीं तो किते भी नहीं एक होर जगा बुद्ध ने अपने एक सिख्या विच केहा जिसनु जाते कथावा विच दर्ज किता गया है उन्हा केहा इत्थे लबो क्योंकि उत्थे वाला कुछ है ही नहीं जदो ओ एक अलकेंदे हन तासानु एहसास हुंदा है कि सब कुछ इत्थे ही है कोई यात्रा नहीं असी अपने अख़तो वक्वक पटियां हटा रहे हैं इसलए ए सोच की असी कार जाना है ए एक विचार मात्र है असी अपने कार तो विच्ड़े ही नहीं इंज हो ही नहीं सकता कोई हूर जगा है ही नहीं असी कार विच्छ ही हां पर अपने कार दी सोजी गवा दती है असाने बहुत सारे अनपो पैदा कार लाए हान चीवें कि असी अपने कार तो बहुत दूर हां अते अचानक सानु पता लगदा है कि असी कार विच्छ हां कि है जानदा है कि एक पार्टिकल जा कान जो आले दो आले दोड़दा है अते फिर अपने आपने लबदा है किसे ने इस रोहानी मारग बारे भी इसे तरह किहा है कि असी अभियास दे सारे पड़ावा में चो लंग दे हाँ असी एक पड़ा तो दुजे थे एक यातरा तो दुजी तक को मदे हाँ अते वापस उसे थां उते पहुंच जान दे हाँ जित्थों असी शुरू किता से कि ए खरानी वाली गाल नहीं, कि ए जानन लएं कि असी किते हां, असी बहुत लम्मा सफर तै करते हां असी गोल गोल को मदे हां, अते उसी जगाते वापस ओंदे हां, जिते असी शुरू किता सी वा, मैं अपना कारलब लेया, कारे जान दी जातरा इस किसम दी ही है एनि कि सानु किते जाना पवेगा कारजान दा मतलब ये पता लगाना है कि असी साधा कारखी है अते असी अथे हाँ कि कारजान तो बाद पुनर जनम होना बांद हो जानदा है पुनर जानम आद्विचकार रुक जानदा है। जिते असी लगातार जन्म लेंदे हां, जदों असी कार चले जान्दे हां, तक कोई पुनर जन्म नहीं होंदा। की अब्यास नाल, आल्जहाइमर, अते होर, बुडापे नाल समंदत दिमागी बमारिया नो रोकन विच सहायता मिल सकती है। मेरे मताबिक ए मदद कर सकता है। आल्जहाइमर वाले म्रीज दी बहुत सारी पहली जिंदिया दी यादस्ट वापस आ जान दी है। आल्जहाइमर एक बहुत अनोखी बमारी है जिस विच दिमाग पुलना शुरू कर दन दा है। ए पुलन दी बमारी है। ए सूजबूज गुम होन दी बमारी नहीं। आल्जहाइमर दे किसे म्रीज ने अपनी सूजबूज नहीं गुआई। ओ वेक सकते हन की की हो रहा है। पर उनानोख कुछ भी याद नहीं हुंदा। थोड़े समय विच होई गल्दी यादास्ट वी यो पलब्द नहीं हुंदी। की हुंदा है। इंधरी या नाल किसे चीम नूँ जानन दी समर्था असल है। अते इस गोल, काफी समय हुंदा है कि ओ कारज कर सके। इसदा अर्थ है कि जदो आल्जहाइमर दा मरीज तूर रहा है, ता ओ इस तो जानऊ हुंदा है कि ओ तूर रहा है। ओ इस गालनों नहीं पूलदा क्योंकि ए एक मुझूदा किरिया है। जेड़ी गतिविदी बहुत थोड़े समय बिच हुंदी है। उस बारे मरीज नू भी ओ सारा पता हुंदा है चिन्ना की सानू पता होगे। इस विच कोई फर्क नहीं हुंदा। फर्क सिरफ ए है कि ओ ए नहीं जानदा कि पहला की होया सी। जे आल्जहाइमर दा मरीज अभियास कर सके जो असान नहीं है पर सिदान तक तोड़ते ओ अभियास कर सकता है। अते अजेशियां बहुत सारी चीज़ां नू जानत कर सकेगा जिस दा उस दे इस जीवन विच कोई सबंद नहीं होएगा अर्थात उसनू अपनियां पिश्णियां जिन्दगियां दी याद आ जावेगी। सुक्षम मंडल दी यादास वापस आ जावेगी। ओ रोहानी चीज़ां नू याद कर सकेगा जदो ओ इना चीज़ां दे वनन करन दी कोशिश करेगा ता इना दा साड़े ले कोई मतलब नहीं होगेगा। असी सोचांगे कि उसनू ता आल्जहाइमर दी बमारी है। साड़े मतावग उसनू इत्थी दिया चीज़ां हल्ले वी पोल रही हैं। ओ मैसूस करेगा कि चीज़ां नू याद करन दी कोशिश करना वेकार काम है। आल्जहाइमर दी स्तिति लगपग च या अते बिकार लगदा है। ओ कुझ भी मैने रखदा जो मैने रखदा है ओ ए कि तो आड़े इत्थे आउन तो पहला उत्थे की सी। जेड़ी चीज महत्तब पूरण है ओ है साड़े सूक्षम कारन अते असली मंडले। इसलए आज हाइमर दे लोका दी उन्हां तक उच्छ आ ही नहीं, जो जानम तो अन्ये सण, पर उन्हाने अंध्रूनी खेत्रा दी सुंदर्ण ता, उन्हा है नन्हान लों बेहत्र गाई है जिन्हा दियां अक्षा सण, अते जो देख सकते सद्धूं। जीवें की तुसि देख दे हो, उसी इत्थे वेक रहे हैं, अथे इत्थे जो ज्यादा बना रहे हैं, वो उन्या महता पूरन नई, यन्ना की उ यादा जो अंदर हुन दिया हैं। जियाँ, मौझुदा जिन्दगी दिया, मौझुदा यादा नो फूल सकते हैं। जदो मैं सिमरन अभियास करदा हां, जदो मैं सिमरन नूं बहुत त्यान नाल अते इकागरता नाल सुनदा हां, ता मेरा सिर आपने आप थोड़ा थोड़ा एक पासे तो दुझे पासे नूं हिलना शुरू करदा है, मैं जिनना जूंगा आपने आपनों केंद्रत करदा हां, ए उन्ना वदेरे हिल्दा है नमबर एक की मैं कुछ गल्द कार रहा है नमबर दो की कोई आत्मा जा हसती मेरे अवियास विच रुकावड पा रही है ए उन्ना लोकाली बिल्कुल आम जी गल है जो तबज्जवनू शरीर तो सिर वाल खिच दे हन ओ शुरू विच थोड़ा असंतुलन महसूस कर दे हन क्योंकि ए सिर शरीर दे बाकी सारे हिस्य नालो वदेरे जाग रुकता रखता है अते कदे कदे सिर इस तरह हिल्दा है कदे कदे ए अग्गे पिछे भी हिल सकता है कई वारी सिर उदो भी हिल सकता है जदो असी कई चीज़ादा अनन्द ले रहे हुंदे हां उदारन वजो जदो तुसी किसे बहुत वदिया संगीत कारनू पर दर्शन करदे हो वेखदे हो अर्थे जदो तुसी उस नाल ताल मेल रखना चाँदे हो ता तुसी की करदे हो सेर होलांदे हो मैं बहुत सारे लोक नू अजिहा कर देख्या है जदो ओ पारती मंद्रा विच जाप कर दे हन ता हर कोई के यंदा है मामामामाम सिरह लौँ दे हन जदो ओ प्रभु ता नाम देहुरांदे हन मेरे प्रभु ओ प्रभु वो इस तरह अपने सिर क्यों हो लौन दे हां। एक कुदरती है कि जदो एक तवज्जो तो आड़े सिर विच ज्यादा कठी हो जावे अते श्रीर विच काथ जावे तक उस समय सिर हिलना शुरू हो जानदा है। एक टैवी सकता है। श्रीर कई वर डिग भी सकता है। इसलिए जदो उस प्रस्तिती विच कोई मेरे कोल आउंदा है ता मैं सिफारश करदा हां कि जा ता बाबा जैमल सिंग दी मिसालते चलो जा अपने द्वाले कुछ वदी असर आने लगा लो। बाबा जैमल सिंग दी तकनीक की सी। ओ वड़े महराज दे मुर्षद सन। उन्ह कि करदेशन। उन्हा ने कहा सी कि दो मुष्कला हान सीरे हिलदे हिलदे बंदा एक पासे गिर सकता है. दुझ या यह हो सकता है कि सिर दे अगए-पिछे हिलन कारन नीद आ सकती है बहुत सारे लोग जदो सो जान्दे हन ता उना दा सिर्थ थले नू चला जान्दा है बाबा जैमल सिंग इना दोहां विच्चो कुछ भी नी सन चौन्दे ओ जिस छात दे हेटा सिमरन कर दे सन उस दे थले उना ने एक उच्चा बेंच स्तापित किता फिर उना ने छात दे एक कुंडी लगा के उस नाल एक रसी बान देती उना अपने लंबे बाल रसी नाल बान ले सिख होन दे कारन उना दे बाल लंबे सन Oh, जदो भी अम्यास कर दे, अपने बालानों इस तरह बाल लेंदे मैं तो हड़े लेई उन्हादे अब्यास दी तोड़ी नेकल करदा है उन्हादा अब्यास इस तरह चलदा है आ, आ, इस नाल ओ हिल दे नहीं सन गिर दे नहीं सन, अते ओ सुन दे नहीं सन इसलिए उनानू इन्ना तीना चिज्जा दा लाव होया। मैं उनानू देख नहीं सकया क्योंकि ओ बहुत पहला गुजर गए सन। मैं उस समय जम्या भी नहीं सी। पर मैं उस कुंडे बारे सुनेया अते उस नू वेखन गया सी। कुंडा अते पैंच जिस्ते ओ अभियास कर दे सन। ओ अजेवी पंजाब पारत दे एक छोटे जहे पिंड विच मुझूद है। इसलिए लोग का ने इद्दा कर लहीं बहुत सारे टंगादी वर्तों किती। असी वेहारिक समझदार लोग हां। असी जान दे हां कि असी मुझकल आंदी है ता असी एक गद्दी लगा सकते हां। किसे कांद दे सहारे बैठ सकते हां। अब यास दे शुरू विच असी कोई होर सहायता ले सकते हां। अजे जदो तुसी श्रीर तो पूरी तरह बाहर नहीं हुंदे ताद भी उचेरे पड़ावा दिया बहुत सार की बहुत देर तक नहीं रहन दी क्योंकि तोहड़ा स्थूल श्रीर दे रूप विच इस जगा नाल काफी लगाव हुंदा है। तुसी बहुत तेजी नाल पिछे किछे जान दे हो। यह जिमें अचानक जागनवांग हुंदा है। तुसी किसे चीज बारे सोच दे हो। ओ तोहनु अपने बहाविच ले तुरदी है। अते फिर अचानक तोहनु याद आउंदा है कि तुसी किते हो। तोहनु एक चड़का जया लगदा है। अते तुसी केंदे हो। ओ मैं इत्थे हां। ओ चलक लोकानु कारन मंडला दिया चलका मिल दिया हन। कहिया नू ता पा सिरफ एक चलक होंदी है जो अलोप हो जान दी है। इस स्तित्थी विच तोहनु किसे भी सराने जा कुंडे दी जरूरत नहीं पेंदी। पर जे तुसी इस चेतना दी अवस्ता विच नियमत तोड़ते जान दे हो। ता होली होली ए श्रीर तो आड़ी जाग रुकता तो ब किसे नूँ गोड़े दी समस्या है उस दे गोड़े दर्द कर दे हन आते ओ सोचदा है मैं गोड़े नूँ इस स्तित्थी विच नहीं रख सकदा आते मैं अपने अलत्ता नूँ सिद्धा करके अवियास करना चाओंदा हां। जरूर इंजी ही करो क्योंकि जे गोड़ा दते रहेगी इसलिए जे तुसी महसूस कर दे हो जिमेंकी योगा अध्यापक ने सिकाया कि इस लोटस पोजीशन दी स्तित्थी विच अपनी अलत्ता नो आर पार करो यही अभियास्दा एको एक तरीका है जदो एक अर्दा है ता दर्द होंदा है इस तरह तुसी कदे भी अभियास विच सफल नहीं हो पावोगे तोड़ा सारा त्यान दुखदियां लत्ता गिट्यां अते गोड्याते ही रहेगा याद रखो सानु किसे हद तक रामदाइक अवस्ता विच रहना पवेगा चंगे असर दा असल राज है कि ए सित्ति ना ता इन्नी दुखदाइक ह होवे कि तोहड़ा सारा त्यान उस दर्द ते लगे रहे अते ना ही इन्नी नर्म होवे कि तोहानु नीद आ जावे इना दोहां दे विच दी स्थित्थी नू चुनो जे तुसी सराणिया नाल अते लेट के अक्खा बंद करके इसनू बहुत अरामदाइक बना लवोगे त कुंडे दे नाल करना चाहिदा है जिस नाल तोहानु दर्द हो सकती है इद्धा तुसी अग्यने वद सकोगे इसलए इत्थे सानू आपनी आम सूझ दी वर्तो करनी पवेगी असी इना चिज्जां विच आपनी समझदारी नहीं गवा सकते मैं एक स्वामीनू common sense जा आम समझ दारी दी महातथा ते गाल कारदे सुनेयां मैंनू बहुत दिलचस्पी होई क्योंकि ए मेरा मन प्रसंद विशा है क्योंकि मैंनू पता है कि common sense इनी common नहीं हों दी इसलए इसनू common sense कहा जानदा है अथे जरूर इस दा कोई कारण होवेगा ओ लोका नू कह रहा सी कि जदों तुस्य किसे गुरु योगी चाँ एक अधियापक को जान दे हो ता अपनी कॉमन सेंस नू पिछे ना छड़ आओ इस कॉमन सेंस नू ना लेके जाओ ता कि जो ओ गुरु जा जोगी जा अधियापक कह रहा है तुस्य उस दी परख कर सको जिसने कहा हे मुर्षद मेरा एक होर मुर्षद है जो तुहाड़े ना लो वो देरे शक्ती शाली है क्योंकि ओ लोका नू इस हद तक प्रवावद करदा है कि जे ओ किसे शिश नू केंदा है इस अमारत दे उपर तो शाल मारो ता शिश कुद जावेगा जे ओ मेनू कहें कि कुद जावो ता मैं भी शाल मार देवागा की तो हड़ा कोई चेला अजिहा कर सकता है उस मुर्षद ने उत्र दता मेरे दोस्त मेनू नहीं लगदा कि मेरा कोई शिश अजिहा करेगा जे मैं अपने शिश नू उपरो शाल मार ली कहां ता मेरा शिश कहेगा महाराज जी पहला तुसी शाल मारो मेरे चेलिया ने अपनी समझदारी या कोमन सेंस नहीं गवाई उसने एक होर उदारन दता ए उदारन एक अजेहे आजमी दा सी जो अपने कारवाल तुरेया जा रहा सी कुछ दूरी ते एक टेंट लगया होया सी जित्थे एक मुर्षद लगपग बीती नुकानो परवचन दे रहा सी अचानक बारश होन लग गए इस आदमी को चत्री नहीं सी उसने सोचिया के मी तो बचन लई मेनो तंबू दे हेठा हो जाना चाहिदा है ओ उस मुर्षद दा पैरोकार नहीं सी उसने कदे भी मुर्षद बाय नहीं सी सुनेया सो ओ मी तो बचन लई तंबू दे हेठा चला गया ओ मुर्शद अपना तजर्बा दास रहा सी, सो उस आदमी दे करना विच मुर्शद दी अवाज प्यानी शुरू हो गई मुर्शद क्या रहा सी, यह मेरा निजी तजर्बा है कि एक दिन मैं जंगल विच जा रहा सी, अते मेरे सामने एक शेर आ गया मैं गाउन आज शेर दिया अखा विच वेखिया, शेर कुम गया अदर चला गया सारे कहर लगे, सच मुच गुरू जी, तुसी फिर की किता, मैं शेर दा पिछा किता गुरू जी फिर की होया, मैं शेर दे पिछे पिछे कुछ दूरी तक जानदा रहा शेर रुकिया अते मेरे वाल कुम गया गुरू जी फिर की होया फिर शेर ने में नुखा लिया ओ आदमी जो मी तो बचन ले खड़ा सी उसने कहा गुरू जी मैं तो हाड़ा शिश नहीं हाँ मैं ओ सब सुनेया जो तुसी हुने किया जे तो हानु शेर ने खा लेया सी ता तुसी आज इत्थे प्रवचन की में कर रहे हो जे तुसी मर गए हो ता तुसी इत्थे की में हो उस मुर्शद ने कहा की तु सोचदा है मैं जिन्दा हां मैं मर चुका हाँ, हुन इत्थे, ओ मुर्षद, उस कहाणी तो कुछ बहुत वक्री चीज दस्वन दी कोशिश का रहा सी, ओ ए दस्वन दी कोशिश का रहा सी कि असी सही तरह नहीं जियूंदे, असी मरे होई लोका वांग जियूंदे हाँ एक एहन दी बजाए उसने शेर द्वारा खाय जान दी एक कहाणी सुनाई, पर लोका ने उसनों गल्त समझया कि शायद मुर्षद दा पूद जा आत्मिक रूप उत्थे बैठा है, ओ शमस तबरीज दी गल कर दे हाँ, किसे ने दावा किता कि उसने शमस तबरीज नों उसनी मोत दे 500 साल बाद बेखिया, तुसी सिरफ उसना पूद रूप आत्मा दा रूप देख सकते हो, इस तरह दिये चीज़ां जो समने आँदिया हैं, सनु अपनी समझदारी नों नहीं कुआना चाईदा, सनु कोमन सेंस नों वर्तों कर ले देता गया है, असी अपने मन दी व चीज़ां नों समझान ले, उना चीज़ां ले जिना दी विशिलेशन करन दी जिरूरत है, उस दे ले इस्तिमार करना चाहिदा है, पर ए अपने अंदर जान विच सहायता नहीं करता, ओथे इस दी वर्तों ना करो, ओथे इस माननों सिमरन द्वारा अते तुनी द्वारा नियंतरित करो, प्यारे महाराज जी, नरंतर सिमरन अते जागरुकता जा माइंडफुलनेस दा की संबंध है, की सिमरन करन नाल सानू मुझूदा रूप विच जिवना अते रोजाना जिन्दगी दा अनांद लेन विच मदद मिल दी है, हाँ, सिमरन जागरुकता विच मद करता है, सिमरन वर्तमान विच जिवन दी सहायता करता है, सिमरन सामझ अते जागरुकता दे एक पदर तक पॉंचन विच सहायता करता है, जिते तोहानू मुझूदा स्थिति वारे पता लगदा है, अते पता लगदा है की अतीत नू बदल्या नहीं जा सकदा, असी जान द इस तरह मैसूस कर दे हां। इसलिए जो मुझूदा अवस्ता ओ जेड़े अचोके समय विच रंदे हां, ओ जेड़े वर्तमान विच रंदे हां, सिम्रंदे नाल उन्हानु पता लग जानदा है। उन्हानु कोई पश्तावा नहीं, कोई गुनाद एहसास नहीं, अजेहा कुछ नहीं क्योंकि ओ बीत चुका है। इसलिए ओ असल विच हुन विच जी रहे हां। सिम्रंदे निश्चित रूप विच्टुहानु हुन विच जीवन ले सहायता करता है। कि पजन अराम करनतों पहला सिम्रंद लई कुछ वक्त देना चाहिदा है। जेकर सिम्रंदी श्रुवात ते ही तुरात तुनी आजावे। ता की करना चाहिदा है। जीवे की मैं पहला क्या है। अवाज जा तुन सिम्रंद नालो वदेरे महत्त पूरण है। जे तुसी तुनी सुन सकते हो ओ तुन जेड़ी खिच दी है कंठे दी अवाज संक होड आवाज होर अवाजा जो कंठे तो बाद आधी आ Fachन ता तो आननू सिम्रंदी जरूरत ने हैं। तुसी तुनी नाल अगे वद सकते हो। जे तुन नहीं आँदी ता उदो तक सिमरन करो जदो तक तुन नहीं आँदी। इसले तून अन्ट पहला सिमरन कीता जांदा है, तो हानू किन्ना सिमरन करना चाहीदा है? निर्बर करता है, जदो तक तून नहीं आउंदी. मान लो कि तुसी पांज मिंट दा सिमरन कर दे हो अते तुनी आओ जान दी है तां तुन ते केंदरत हो जाओ जे ए एक जा दो कंटे तक नहीं ओन दी तां एक जा दो कंटे सिमरन करो जे कई दिना तक तो नहीं ओन दी तां कई दिना तक सिमरन ही करो इस दी प्रेक्ट्रिस करन लई सानू नामदान वेले नियम देतो रते सलाधती गई सी जदो सानू पता भी नहीं सी कि तुन की है, सिमरन की है उस समय सानू ताई कंटे अभियाज करन लई किया गया सी जिस विचो डेढ तो दो कंटे तक सिमरन करन दी तकीध है इक कंटे तो अते कंटे तक पजन जा तुन नू सुनन दा होना चाहीदा है इस दा मिश्रन एह है कि तुसी रमब विच वदेरे सिम्रन करो अते काट सुनो जी में ही तुसी तुन नू बेहतर अते वदिया सुन सकते हो ता अनपात नू बदलो तुसी पंज मिन्ट सिम्रन कर सकते हो अते बाकी सारा समध तोन सुनन विच बिता सकते हो ए वी सुजाद अता गया सी कि तुसी स्वेरे ए टाई कंटे कर सकते हो ए स्थित्थी ते निरपर करदा है कि तुसी ए कदो कर सकते हो पच्छन विच स्थित्थी वक्री है लोग वेले को वेले समेते काम कर्दे हैं सो इना समयानू सीमत नहीं किता जा सकता तो हानू ये उदो करना चाहीदा है ज़दो तुसी बहुत चोकस हो वो तुसी कुझ पर लब्ध समय कर सकते हो ये कंटे ये टारनम कितों आई ये समा चोवी कंटिया दे कुल उपलब्द समेदा दस प्रतिशत है कमाई विच्चो दस प्रतिशत दसवंद कड़ो, दान देओ, अते दस प्रतिशत समा अभियास नू देओ पर इस नू छोटे छोटे टुक्णेया विच वंडिया जा सकता है मैं अज स्वेरे ही इमेल दुआरा किसे नू इसे प्रेशन बारे सला दती मैं उसनू किहा कि तुसी अभियास नू अपनी नोकरी दे कारण चार जब पंच टुक्णेया विच वंड सकते हो कल कोई मेरे नाल इस बारे गाल कार रहा सी कि अभियास डीड़ कंटे तक ता चंगा चलदा है पर फिर थकावट हो जानदी है जा दर्द होन लग जानदी है कुछ फैदा होंदा नहीं जापदा असी कड़ी वल वेख दे हां पते केंदे हां नहीं सानू टाई कंटे पूरे करने पैनगे उस आखरी कंटे दा कोई फैदा ने मैं केहा तो हानू उठ जाना चाहीदा है अपने आपनू एक कंटे तक सीमत रखो अपने आपनू थकाव ना रंदे समय नू किसे होर समय कर लो बाकी दा तुसी 15 मिंट जा अदे कंटे तो बाद भी कर सकते हो इस नू एक रसम ना बनाओ ये कोई कर्मकार नहीं है ये अपनी तवज्जों नू अखादे पिछे केंदरत करनदा अबयास है जे तुसी अपनी तवज्जों नू केंदरत नहीं कर रहे बलकी अपने दर्द अते दुखाना पीड़त हो रहे हो ता बेठन दा कोई लाव नहीं जे जुरूरत होवे ता तो हानू उठके ठंडे पाणी नाल इशनान कर लेना चाहीदा है किहा जानदा है कि अबयास दुरान बहुत ज़्यादा नीन आउन दाए कारगार इलाज है ए हमेशा जुरूरी नहीं होंदा जेकर मैं इस ते जोड़ दवा ता ए एक होर रसम बन जावेगी इसलिए मैं अबयास करन तो पहला नहोन बारे बहुत ज़्यादा गाल नहीं करदा सो जेकर तुसी अबयास वेले इशनान करना चांदे हो ता एक आत्मिक इशनान करो अपने अंदर तुन दवारा इशनान करो मैं तो हानू एदा सदा हाँ जेकर तुनी तेज है अते ओ हर दिशा तो आउंदी जापदी है एने कि ओ आवाज सिरफ एको दिशा तो आ रही है तुसी जिस दिशा वेच तवज्यो देवोगे तो हानू ओही तुनी सुनाई देवेगी इसलए तुन तो हाड़े आसे पासे केरे दे रूप विच हुंदी है अते तो हानू लगदा है कि तुसी तुनी विच इशनान कर रहे हो उस तुनी विच पिज रहे हो ए असल तजारबा है सो जेकर तुसी असल रुहानी इशिनान करना चाओंदे हो ताँ आपने अंदर दे तोनविच इशिनान करो ये बहुत वदिया होवेगा तो हड़ा तानवाद असी एक छोटी जही ब्रेक लवांगे आते आकरी सेशन ले वापस आवांगे